हेलो दोस्तों, welcome to maths Masala. आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th का एक्सरसाइज 2.3। तो आज के इस लेसन में आपको एक नया शब्द मिलेगा जिसको कहा जाता है शेषफल प्रमेय। तो पिछले लेसन में यानी कि Exercise 2.2 में आपने क्या पढ़ा था? आपने पढ़ा था शून्यक कैसे ज्ञात करते हैं। तो उसी के आगे एक कदम आगे, एक सीढ़ी आगे आपका है शेषफल प्रमेय। जब हम किसी भी बहुपद को शून्य से भाग देते हैं तो जो भी हमको शेष बचता है वही हमारा हो, हमारा होता है शेषफल प्रमेय। तो कैसे आप इसको समझेंगे, चलते हैं पहला क्वेश्चन की तरफ और उसको सॉल्व करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। पहला क्वेश्चन है, ये आपका समीकरण दिया गया है, कहता है कि इस समीकरण को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। ये सब आपका क्या है? ये सब आपका है शून्यक। तो अब क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इसको हल, इसका मान इसमें रखेंगे और देखेंगे कि शेषफल बचता कितना है। तो चलिए करके देखते हैं। तो दोस्तों पहला आपका है दिया गया है x plus एक। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका हम शून्यक निकाल लेते हैं। तो कैसे होगा, x plus एक बराबर जीरो, इसका मतलब x बराबर प्लस एक का पक्षांतर होगा तो हो जाएगा माइनस एक। अब क्या होगा, समीकरण में x का मान रखने पर, अब यहाँ पे समीकरण जो दिया गया है आप x का मान रखिए। तो सबसे पहले हम समीकरण लिख लेंगे, x cube plus तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक, इतना बड़ा आपका समीकरण है। समीकरण में हमका x का मान मिला है माइनस एक। तो चलिए रख के देखते हैं, x का मान है माइनस एक का घात यहाँ पे क्यूब हो जाएगा, प्लस तीन है तो तीन लिखेंगे गुणे, फिर यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस एक का घात दो प्लस तीन एक्स है तो तीन गुणे माइनस एक हो जाएगा, प्लस एक है तो यहाँ लिख देंगे प्लस एक। अब इसको हम लोग हल कर लेते हैं। तो माइनस एक का जब तीन बार गुणा होगा तो यहाँ पे आपका माइनस एक बच जाएगा, प्लस यहाँ पे तीन है, माइनस एक का जब दो बार गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे एक एकम एक हो जाएगा, तो तीन एकम तीन होता है, प्लस माइनस माइनस तीन एकम यहाँ पे हो जाएगा तीन, यहाँ पे आपका हो जाएगा प्लस एक, तो प्लस तीन माइनस तीन कट गया और प्लस एक माइनस एक यहाँ पे कट गया। तो इसका मान कितना आएगा, इसका मान आएगा जीरो। इसका मतलब यहाँ पे जो शेषफल हमको मिलेगा वो मिलेगा जीरो, और यही आपका हो जाएगा आंसर।
दूसरा क्वेश्चन है x माइनस एक बटा दो, तो इसका भी हम लोग x का मान निकाल लेते हैं। तो x बराबर पक्षांतर करेंगे तो क्या होगा, एक बटा दो मिलेगा ना, माइनस का प्लस हो जाता है। ये आपका समीकरण हो गया। अब समीकरण में x का मान रखने पर यह आप लोग खुद लिख लेना। तो चलिए x क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक। दोस्तों ये मैंने ऐसा इसलिए किया ताकि आपका वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए और जो कि बार बार जो चीज़ को लिखना है उसको मैं क्यों लिखूं, भाई आप इसको समझ गए, आप इसको खुद लिखिए ताकि कम समय लगे। तो चलिए x का मान एक बटा दो का घात क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर है तो तीन गुणे एक बटा दो का घात दो और प्लस तीन गुणे एक्स का मान एक बटा दो और प्लस एक। तो इसी को हम लोग हल करके देख लेते हैं। एक का घात क्यूब तो एक एक ही होगा, बटा दो का घात क्यूब तो दो दूनी चार और चार दूनी आठ हो जाएगा, प्लस तीन गुणे एक का घात दो यानी कि एक बटा दो दूनी चार और प्लस तीन एकम तीन बटा दो प्लस एक, ये आपका हो गया। अब चलिए आगे लगा के देखते हैं। यहाँ पे एक बटा आठ प्लस तीन बटा चार हो जाएगा, लेते हैं पीछे, ये आपका समीकरण बन गया। अब हम क्या करेंगे, अब इन सभी का हम लोग निकाल लेते हैं लासा। तो लासा निकालेंगे तो हमको मिलेगा आठ, आठ का यहाँ पे आठ है तो यहाँ हो जाएगा एक प्लस चार दूनी आठ होता है तो तीन दूना छः और प्लस दो चौक आठ होता है तो तीन चौक बारह और प्लस यहाँ बटा में कुछ नहीं था तो डायरेक्ट गुणा हो जाएगा तो आठ एकम आठ हो जाएगा। अब आप इसको हल करके देखिए तो बारह आठ होता है बीस, बीस छः छब्बीस और एक सत्ताईस, तो सत्ताईस बटा आठ ये आपका हो गया आंसर। यानी कि जो शेषफल हमको मिलेगा, सॉरी शेषफल ये मिलेगा सत्ताईस बटा आठ और यही आपका हो जाएगा आंसर। तीसरे में केवल x है तो यानी कि x बराबर जीरो ही होगा, ये हमको पता है। तो अब हम क्या करेंगे, हम लोग लिख लेते हैं समीकरण में x का मान रखने पर। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका समीकरण है x क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स और प्लस एक। तो जीरो रख के देखिए तो यहाँ पे आपको जीरो का क्यूब हो जाएगा प्लस तीन गुणे जीरो का स्क्वायर प्लस तीन गुणे जीरो और प्लस एक, तो सब में जीरो बचेगा, आपको केवल यहाँ पे एक मिलेगा। तो यही आपका हो जाएगा शेषफल। तो यहाँ आप लिख लीजिए शेषफल बराबर एक, ये आपका हो गया आंसर।
तो दोस्तों चौथा क्वेश्चन है x प्लस पाई। तो समीकरण में x का मान रखने पर यहाँ समीकरण दिया गया है, ये मैंने पहले लिख दिया ताकि आपका समय बच जाए। X क्यूब, तो देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ आपको बता दूं कि x बराबर प्लस पाई है ना, तो जब प्लस पाई का पक्षांतर होगा तो माइनस पाई हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ आप पाई लिख दीजिए। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस पाई का क्यूब प्लस तीन गुणे माइनस पाई का स्क्वायर प्लस तीन गुणे माइनस पाई और प्लस एक। तो माइनस पाई का क्यूब होगा तो यहाँ आपको मिलेगा minus pi cube, minus minus plus हो जाएगा तो यहाँ पे आपका केवल पाई स्क्वायर बचेगा। तो यहाँ लिखेंगे प्लस तीन pi square plus minus minus होता है, यहाँ पे आपका हो जाएगा तीन पाई और प्लस एक। तो ये आपका हो जाएगा शेषफल, यही आपका हो जाएगा आंसर। पांचवा दिया है पाँच प्लस दो एक्स, तो हम क्या करेंगे, हम भी इसका शून्य निकाल लेते हैं। तो बराबर जीरो, पाँच प्लस में है पक्षांतर होगा तो हो जाएगा दो एक्स प्लस सॉरी बराबर माइनस पाँच, एक्स बराबर माइनस पाँच और दो का भी पक्षांतर होगा तो ये हो जाएगा बटा दो। तो x का मान हमको मिल गया माइनस पाँच बटा दो। अब इसको समीकरण में रख के देखते हैं। तो समीकरण में x का मान रखने पर ये आपका समीकरण है, तो चलिए मान रख के देखते हैं। X का मान हो जाएगा माइनस पाँच बटा दो का क्यूब प्लस तीन है तो तीन गुणे x का मान है माइनस पाँच बटा दो का घात दो और प्लस तीन गुणे x का मान है माइनस पाँच बटा दो और यहाँ पे आपका हो जाएगा प्लस एक। तो चलिए अब इसको आगे सॉल्व करके देख लेते हैं क्या इसका आंसर आने वाला है। तो माइनस पाँच, तो पाँच का क्यूब करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस एक सौ पच्चीस बटा दो का घात करेंगे तो यहाँ पे आप, आपको मिल जाएगा आठ प्लस तीन गुणे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा पाँच पच्चीस पच्चीस, ये आपका होगा दो दूनी चार, प्लस माइनस माइनस पाँच तिहाई पंद्रह बटा दो और प्लस एक हो जाएगा। अभी यहाँ पे गुणा करना बाकी है, इसको भी कर लेते हैं। तो यहाँ आपका हो जाएगा माइनस एक सौ पच्चीस बटा आठ और प्लस पच्चीस दिया पचहत्तर बटा चार और माइनस पंद्रह बटा दो प्लस एक।
तो दोस्तों इन सभी का जब हम लासा निकालेंगे तो हमको केवल मिलेगा आठ। आठ का आठ हो गया तो यहाँ आपका होगा माइनस एक सौ पच्चीस प्लस चार दूनी आठ होता है तो पचहत्तर को दूना करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक सौ पचास और माइनस दो चौक आठ, यानी कि चार से गुणा किया गया है तो पंद्रह चौका होता है साठ और प्लस आठ एकम आठ हो जाएगा। अब इसी को हम हमें सॉल्व कर लेना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे प्लस वाले को ये इकट्ठा जोड़ लेते हैं, तो 150 और प्लस आठ तो ये आपका हो जाएगा एक सौ अट्ठावन और माइनस माइनस वालों को भी हम लोग जोड़ लेंगे तो माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन चिन्ह लगेगा माइनस का ही, तो 125 में से 60 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ पचासी बटा आठ। अब यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस होता है, हम यहाँ पे घटाएंगे लेकिन 185 में से घटाएंगे, इसीलिए यहाँ पे माइनस का साइन लगा देते हैं। और घटाने पे यहाँ पे हमको मिलता है सत्ताईस और यहाँ पे आपका हो जाएगा आठ। तो सत्ताईस बटा आठ जो है यही आपका आंसर होगा, यानी कि जो शेषफल है, शेषफल वो आपका कितना होगा, माइनस सत्ताईस बटा आठ होगा। यदि हम इस संख्या से भाग देते हैं, पाँच प्लस दो एक्स से इस समीकरण को भाग देंगे तो हमको शेषफल मिलेगा माइनस सत्ताईस बटा आठ। तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा वीडियो, हमें कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आप class 9th में हैं या आपका घर का कोई भी class 9th में है जो कि class 9th की तैयारी कर रहा है, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग के माध्यम से फ्री में ऑनलाइन कोचिंग से मैं आपको पूरा सिलेबस पढ़ाऊंगा। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।